अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और बराबर में जो बेल आइकन है इसे भी ज़रूर क्लिक कीजिए। ऐसा करने से आपको मेरी रेसिपी सबसे पहले देखने मिलेगी, वो भी फ्री में। और रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो दोस्तों, मैं जुलेखा अरफत Zulekha's किचन डॉट कॉम से। तो चलिए आज हम बनाते हैं स्वीट कॉर्न चिकन सूप। एक पतीली के अंदर छः कप पानी डाल रही हूँ। मेरा ये एक मग 200 ml है, तो तकरीबन मैंने सवा लीटर पानी डाला है। ये 200 ग्राम चिकन बोनलेस है, इसकी मैंने चर्बी निकाल ली है, बारीक बारीक पीस कर लिया है। इसे दो तीन पानी से धो के नितार के अब मैं ये जो चिकन है ये सारी डाल देती हूँ पानी के अंदर। एक प्याज को मैंने छील के उसके चार पीस कर लिए हैं, मीडियम साइज़ थी। अच्छा, ये लहसुन है, बहुत ही बारीक बारीक हैं तो मैंने चौदह पंद्रह लिए हैं और इसको ये पूरे छिलटे के साथ ही हैं। तकरीबन ये चौदह पंद्रह काली मिरी है साबुत, ये भी डाल देती हूँ। थोड़ा सा नमक चुटकी भर डाल दीजिए, वन फोर टी स्पून जितना सोया सॉस डाल दीजिए। चूल्हे को कर दीजिए चालू फास्ट आंच पर और एक उबाल आ जाने दीजिए। जब एक उबाल आ जाता है पानी के अंदर तो इसे स्लो या मीडियम आंच कर कर तब तक पकाए जब तक चिकन गल नहीं जाती तब तक। ये तकरीबन डेढ़ कप भुट्टे के दाने हैं, इसमें से मैं थ्री फोर्थ कप निकाल कर ये जो मिक्सर जार के अंदर है उसमें डाल देती हूँ और उसमें दरदरा सा पीस लेती हूँ, बारीक नहीं पीस रही हूँ, पेस्ट नहीं बना रही हूँ, दरदरा सा बिना पानी का पीस लेती हूँ। तो चलिए चिकन हो चुकी है। यहाँ ये छलनी भी है और एक साइड पर मैं बाउल भी रख रही हूँ। चूल्हा बंद करने के बाद ये जो पतीली है चिकन की इसको मैं नीचे ले लेती हूँ और उसमें से छान छान के मैं ये जो चिकन है जो मैंने बॉईल कर ली है वो मैं निकाल कर साइड पर रख देती हूँ बाउल के अंदर। प्याज वगैरह आपको ऊपर ऊपर से दिखे तो आप ये जो छन्नी है इसमें डाल दीजिए। अगर आपको ये बहुत ही डिफ़िकल्ट लग रहा है तो आप क्या कीजिए, जो चिकन है उसके पीसेस मत कीजिए, वो एक 200 ग्राम की चिकन के दो ही पीस कीजिए। तो इस समय आप सिर्फ वो दो पीस निकाल के श्रेड कर लीजिएगा। बट मैं अभी जो चिकन के पीस किए हैं इन्हें निकाल निकाल कर साइड पर रख रही हूँ। इसमें थोड़ी बहुत लहसुन और ये आ भी जाएगा, काली मिरी और प्याज, तो मैं उससे थोड़ा सा हाथ से चुनकर इसमें डाल दूँगी छन्नी के ऊपर। अब ये स्टॉक के पानी को भी छान लीजिए ये छन्नी के अंदर बराबर से। जो चिकन के अंदर थोड़ी बहुत अगर रह गई है मैं उसे चुन लेती हूँ, ये जो प्याज, लहसुन और काली मिरी। और ये देखिए पूरी तरीके से मुझे चिकन प्रॉपरली मिल गई बॉईल करी हुई। अब जो नितार के हमने लहसुन वगैरह साइड पर रखा उसे भी थोड़ा सा चम्मच की मदद से प्रेस कीजिए और निचोड़ कर उसका भी कस निकाल के इसे फेंक दीजिएगा। चलिए अब ये जो स्टॉक हमें बचा है अब मैं आपको बता देती हूँ कितना कप निकला है।
तकरीबन ये साढ़े चार कप स्टॉक मिला है मुझे इससे। और अब मैं लेती हूँ एक कप फ्रेश पानी तो तकरीबन साढ़े पाँच कप मैंने डाला है। वैसा मेरा एक कप 200 सौ का है। अब चूल्हे को चालू कर दीजिए और फास्ट आंच ही रखिएगा। जो हमने साइड पर जो कॉर्न्स रखे हैं, भुट्टे के दाने थ्री फोर्थ कप्स पूरे साबुत, ये डाल दीजिए। अच्छा वो जो दरदरा पेस्ट बनाया है कॉर्न का, उसे भी सारे को डाल दीजिए। ये जो मेरा मिक्सर जार है, उसके अंदर मैं तकरीबन 100 एमएल जितना पानी डाल रही हूँ, उसे चलाकर इसमें डाल देती हूँ मेरे ये जो सूप के अंदर। पहले मैंने एक लीटर सौ एम एल डाला और अब ये सौ एम एल डाल के ये टोटल पानी हुआ सवा लीटर। अब इसे फास्ट आंच पर पकने दीजिए। साइड बाय साइड मैं वन फोर्थ कप पानी ले रही हूँ, उसमें तीन टेबल स्पून भरकर कॉर्न स्टार्च डाल दीजिए, कॉर्नफ्लावर, उसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। उसी टाइम पर ये जो कॉर्नफ्लावर की स्लरी है ये भी डाल दीजिए। फास्ट आंच पर पकने दीजिए और बार बार चलाते रहिए, थिक हो जाएगा तब तक पक भी जाएगा हमारा कॉर्नफ्लावर जो, और जो हमने भुट्टा डाला है वो भी पक जाएगा। नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार, क्योंकि अब ज़्यादा डालना पड़ेगा आपको नमक। मुझे थोड़ा सा ना पतला लग रहा है तो मैंने एक टेबल स्पून को थोड़े से पानी के अंदर मिक्स करके स्लरी बना रही हूँ और फिर से इसमें डाल दिया सो that थोड़ा थिक हो जाए। मीडियम आंच पर मैं इसे अभी फ़िलहाल पका रही हूँ और तकरीबन छः से सात मिनट तक पकने दीजिए। इसके दरमियान डेढ़ से दो टेबलस्पून भरकर मैं शक्कर डाल रही हूँ। अच्छा, अब शक्कर ना अपने स्वाद अनुसार डालें और वो है ना डिपेंड आपके जो भुट्टे कितने मीठे हैं उसके ऊपर डिपेंड होगा। सो आप पहले एक टेबलस्पून डालें, फिर कम लगे तो आधा या एक टेबलस्पून और डाल दें। नमक एडजस्ट करने जैसा लगे तो नमक डाल दें। अच्छा, ये जो आ, मैंने साइड पर एक अंडे को फेंट के रखा है, चलिए अब चिकन बॉईल करी हुई डाल दीजिए। आपने श्रेड करी हो तो श्रेडेड डाल दीजिए। वैसे मैं थोड़ी सी साइड पर रख देती हूँ, ऊपर से डालूंगी तो और ज़्यादा खूबसूरत लगेगा प्रेजेंटेशन के लिए। तकरीबन पाँच से छः मिनट हो चुके हैं और कॉर्न्स भी पक चुके हैं और ये जो सूप है वो भी बराबर से गाढ़ा भी है और पक भी चुका है। तो अब मैं ये जो अंडा फेंट के रखी हूँ ये थोड़ा थोड़ा डाल रही हूँ और कंटिन्यूस इसे मिक्स करते जाइए, चलाते जाइए ये चम्मच से इस तरीके से। जब सारा अंडा डाल दें तो इसे मीडियम आंच पर तकरीबन एक से दो मिनट तक पकाइए। उसके बाद उसका चूल्हा बंद कर दीजिए। तो रेडी हो गया हमारा स्वीट कॉर्न चिकन बढ़िया सा सूप। वैसे ये सूप आप कभी भी ठंडी में, गर्मी में, कभी भी कोई भी मौसम में बनाकर घर में इंजॉय कर सकते हैं। इसी तरीके से हमने दूसरे सूप भी बनाए हैं और मेरे चैनल पे मैंने अपलोड किया है। आपके लिए मैं लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल देती हूँ, आप वहाँ चेक कर सकते हैं। एक से दो पॉइंट शेयर करनी थी। बहुत ज़्यादा गाढ़ा लगे तो थोड़ा सा पानी गर्म करके इसमें डाल दीजिए वन फोर्थ से आधा कप, और बहुत ज़्यादा पतला लगे तो एक टेबल स्पून की थोड़ी सी पानी के अंदर स्लरी बना के इसमें डाल दीजिए और पाँच छः मिनट पका लीजिएगा मीडियम आंच पर।
अगर आपके यहाँ सफ़ेद भुट्टे के दाने मिले तो आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं पीले के बजाय। जैसे आप जानते हैं इसका नाम स्वीट कॉर्न चिकन सूप है, तो थोड़ा सा स्वीटनेस बनती है और वो कॉर्न से मिलती है। अच्छा, अगर आपके कॉर्न ज़्यादा स्वीट ना हो तो आप दो से ज़्यादा टेबल स्पून शक्कर डाल सकते हैं। चलिए फिर से हाजिर होंगी एक नई शानदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़।